अब तो तुलना बंद कर दो भाई विराट कोहली का बाबर आजम से और बाबर आजम का विराट कोहली से, कोई तुलना नहीं है। बाबर आजम पाकिस्तान के कप्तानी से इस्तीफा भी दे दिए अब। हाँ, तंग आ गए थे भाई, इतना आलोचना तो कोई किसी का नहीं करता है जितना बाबर आजम का आलोचना हुआ, और तंग आकर के उन्होंने कप्तानी से इस्तीफा भी दे दिया है। अपने ट्विटर अकाउंट पर बाबर आजम साहब ने मैसेज लिखते हुए बड़ा सुंदर वाक्य में अपना इस्तीफा कबूल करवाया है कि एक समाचार आप लोग से शेयर कर रहे हैं कि हम अब पाकिस्तान के कप्तानी से इस्तीफा दे रहे हैं। पाकिस्तान का कप्तानी करना कोई छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। बहुत अच्छा लगा मुझे, इस बात की खुशी है कि हम इतने दिनों तक पाकिस्तान के कप्तानी किए, लेकिन हम अब इससे आगे बढ़ के अपनी भूमिका को देख रहे हैं और हम पाकिस्तान के कप्तानी से इस्तीफा दे रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान के कप्तानी से एक बार और बाबर आजम की कप्तानी छीनी जा चुकी थी जब 2023 का 50 ओवर वर्ल्ड कप बुरी तरीके से हारी थी, तो उसके बाद शाहीन शाह अफरीदी को व्हाइट बॉल क्रिकेट का कप्तान बनाया गया था पाकिस्तान का, लेकिन न्यूजीलैंड सीरीज जब टी ट्वेंटी गई थी तो बुरी तरीके से हार करके आई थी, तो फिर से बाबर आजम को कप्तानी दे दिया गया था। लेकिन उसके बाद से फिर भी टीम में एकजुटता भी नहीं हो पा रही थी, टीम एक जगह पर एक अडिग पॉइंट पर खेल भी नहीं पा रही थी। 2023 का वर्ल्ड कप हारी, 2024 के टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी सेमीफाइनल तक भी नहीं पहुंच पाई, पहले राउंड में ही छटा करके चली आई। यूएसए से मुकाबला हारी, जिम्बाब्वे से हारी, अभी हाल फिलहाल टेस्ट क्रिकेट बांग्लादेश से हार गई थी। इस सब आलोचना को देखते हुए पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम साहब ने सोचा कि नहीं, अब हमसे नहीं चलने वाला है ये टीम, इस्तीफा ही दे करके इससे मुक्ति मिल जा सकता है, तो इस्तीफा दे दिया है। लेकिन बाबर आजम भी इस बात को मान चुके हैं कि हम विराट कोहली के आसपास के भी प्लेयर नहीं हैं, लेकिन पाकिस्तान के कुछ एक्सपर्ट, न्यूज एंकर, पूर्व खिलाड़ी, कुछ फैंस जबरदस्ती विराट कोहली से उनका कंपेयर करते हुए नजर आते हैं। बात को क्लियर ही कर देना है कि हाँ, विराट कोहली कहाँ पर है और बाबर आजम साहब कहाँ पर है। विराट कोहली की अगर आप बात कीजिएगा तो अभी तक 535 मैच उन्होंने खेला है, तिरपन दशमलव पाँच छः के एवरेज से सत्ताईस हजार इकतालीस रन बनाए हैं। मतलब पूरे वर्ल्ड में चौथे नंबर पर आ गए हैं सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले विराट कोहली, तीनों फॉर्मेट मिला करके, और 80 शतक बनाए हैं और 140 अर्धशतक है उनका। और बाबर आजम साहब का दो सौ चौरानवे मैच है, सैंतालीस के एवरेज से उन्होंने अभी 31 शतक और चौरानवे अर्धशतक जड़े हैं। तो कहाँ विराट कोहली का स्टैट है और कहाँ बाबर आजम साहब का स्टैट है, आप लोग मैच कैसे करा देते हैं। अभी बीते कुछ सालों में बाबर आजम साहब का फॉर्म बद से बदतर होते गया है और विराट कोहली लगातार रन बना रहे हैं। विराट कोहली को कहीं कोई आलोचना नहीं झेलना पड़ रहा है। हाँ, थोड़ी बहुत 2020-21 के आसपास में विराट कोहली का प्रदर्शन कुछ नीचे आया था। 2015 से बाबर आजम साहब पाकिस्तान के लिए क्रिकेट खेल रहे हैं, लेकिन उनका सबसे गंदा जो साल गुजरा है वो इसी साल गुजरा है। 22 मैच उन्होंने इस साल खेला है और मात्र 773 रन है, 32 के एवरेज है और टी ट्वेंटी टेस्ट और वनडे तीनों फॉर्मेट मिला करके उनका एवरेज है और उसके अलावा एक भी शतक नहीं है उनका। सोच करके देखिए, और आप उनका तुलना विराट कोहली से कर रहे हैं। एक जमाना हुआ करता था जब फैब फोर से बाबर आजम के लिए फैब फाइव कर दिया गया था कि फैब फाइव का मतलब अगर आप लोग समझते होइएगा तो अलग-अलग देश का सबसे फेवरेट जो खिलाड़ी, जैसे भारत के विराट कोहली हो गए, न्यूजीलैंड के केन विलियमसन हो गए, ऑस्ट्रेलिया के स्टीव स्मिथ हो गए, इंग्लैंड के जो रूट हो गए और पाकिस्तान के उसमें बाबर आजम साहब का नाम आने लगा था। लेकिन अभी ये स्थिति है, लगातार आलोचना के कारण बाबर आजम साहब एकदम घटिया से घटिया प्रदर्शन पर उतर गए हैं और बिल्कुल अच्छा प्रदर्शन उनका नहीं है और एकदम मतलब पाकिस्तान की लुटिया डूब गई है। अब भारत बांग्लादेश को बुरी तरीके से हराई है, इससे डर करके वो इस्तीफा दिए हैं या किस लिए इस्तीफा दिए हैं ये तो वही बताएंगे कि यही बांग्लादेश पाकिस्तान को बुरी तरीके से 2-0 से व्हाइट हाउस करके आई थी टेस्ट क्रिकेट में, और वही बांग्लादेश भारत से दो-दो दिन डेढ़ डेढ़ दिन में टेस्ट हार रही है। तो जैसे ही भारत बांग्लादेश को हराई है, बांग्लादेश उधर पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम ने अपना कप्तानी से STEP DOWN कर लिया है। कप्तानी करते समय अगर आप दोनों का रिकॉर्ड की बात कीजिएगा, बाबर आजम और विराट कोहली साहब का, तो बाबर आजम कप्तानी करते हुए 148 मैचों में उन्होंने कप्तानी की है, 84 में उनको जीत मिली है और 50 में उन्होंने हारा है और 2 मैच टाई रहा है और 4 मैच ड्रॉ रहा है। कुल मिलाकर के छप्पन दशमलव आठ चार प्रतिशत उनका जीत का है। और विराट कोहली के अगर आप कप्तानी स्टैट की बात कीजिएगा, 213 मुकाबलों में उन्होंने कप्तानी किया है, 135 मुकाबलों जीते हैं उन्होंने और मात्र 60 मुकाबले हारे हैं उन्होंने, और उनका जीत प्रतिशत जो है तिरसठ दशमलव तीन आठ प्रतिशत जीत प्रतिशत विराट कोहली साहब का है। तो आप कप्तानी के तौर पर भी तुलना नहीं कर सकते हैं, कप्तानी में भी विराट कोहली बहुत आगे है बाबर आजम साहब से, और कप्तानी के अनुरूप बैटिंग में भी आगे है। कप्तानी जब बाबर आजम साहब कर रहे थे अपने, और तब बल्लेबाजी में उनका 47 का एवरेज है, और जब इंडिया के कप्तानी विराट कोहली साहब कर रहे थे तब उनका एवरेज 60 का है। मतलब आकाश और पाताल का अंतर है, इसमें कहीं से कोई शक शोभा नहीं है। हालांकि इस बात पर जहीर अब्बास साहब, जो एशिया के डॉन ब्रैडमैन कहे जाते हैं, पाकिस्तान से ही बिलोंग करते हैं, उन्होंने सीधा कह दिया है कि ये लोग बेवकूफ़ी वाली बात है, विराट कोहली का तुलना बाबर आजम से किया ही नहीं जा सकता है। जबरदस्ती आप लोग बच्चों की तरह मत तुलना कीजिए। विराट कोहली लीजेंड है, विराट कोहली के आसपास भी नहीं है बाबर आजम। बाबर आजम किसी भी मुकाबलों में रन नहीं बनाते हैं, विराट कोहली लगातार हर मुकाबले में रन बनाते हैं, हर मैच में रन बनाते हैं, मैच को हारा हुआ मैच को जिता देते हैं, बाबर आजम साहब जीता हुआ मैच को हरा देते हैं।
तो बाबर आजम की तुलना करना बंद कीजिए आप लोग विराट कोहली से, कहीं से कोई तुलना नहीं है। आजम के जितने शतक नहीं है उससे ज़्यादा विराट कोहली मैच जिता दिए हैं खुद अपने बदौलत। जब से शुरुआत किए हैं विराट कोहली 2008 से खेलना और 2024 तक, अभी तक उनको आलोचना नहीं झेलना पड़ा है विराट कोहली को। एक दो मैच अगर खराब जाएगा तो तीसरा में उनका रन आना तय है, मान के चलिए, नहीं तो हर मैच में उनका रन आता है। 50-60 रन तो वो बनाते हैं तो लगता है कि विराट कोहली साहब फेल हो गए हैं इस मैच में, फेलियोर ही इनका दिखने लगता है 50-60 रन के बाद। तो विराट कोहली और बाबर आजम में बहुत आकाश पाताल का अंतर है, इसमें कहीं से कोई भी तुलना का विषय बनता ही नहीं है। एवरेज हो, स्ट्राइक रेट हो, कप्तानी हो, मैच विनिंग हो, सब चीज़ में बाबर आजम से आगे है। बाबर आजम साहब अब दे दिए हैं इस्तीफा, अब देखना है एज ए प्लेयर के तौर पर क्या कर पाते हैं पाकिस्तान के लिए। चैनल पर नए हैं तो आप लोग सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, धन्यवाद।